तो वेल्कम टू माइ यूट्यूब चैनल लिटरेचर और लाइप दोस्तों आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल लिटरेचर और लाइप पर स्वागत हैं आज इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूं जरॉंग के जरॉंग के दुवारा लिखी गी एक बहुत ही चाहिकल शॉर्ट स्टोरी अंटल पॉजर हैंक्स की कहानी स्वागत है इसकी समरी में इसकी रेलिवन्स तो इससे पहले की हम लोग अपनी मेन टॉपिक को स्टार्ट करेए եोड़ा से हम लोग जरॉम की जरॉम के बारे में जानए जरॉम वास बार्न इं Caldmore, Walshal, England He was the fourth child of Margaret Jones and Jerome Clare An iron monger and lay preacher Who dabbled in architecture He had two sisters Paulina and Blandina And one brother Milton who died at an early age Jerome was registered as Jerome Clare Jerome like his father's amended name And the Clare appears to be a later variation The family fell into poverty Owing to bad investment in the local mining industry And debt collectors visited often An experience that Jerome described vividly An autograph of my life and times So if we talk about Jerome's story So his father's wrong investments And his father's wrong investments And his family fell into poverty री लोब लॉम ग्रामर स्कूल, he wished to go into politics or be a man of letter, but death of his father when Jerome was 13 and his mother when he was 15 forced him to quit his studies and find work support for himself. Basically, वो एक politics में जाना चाहते थे, but उनके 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 बोथ पेरिंट्स के डेथ के कारण उनको अपनी study को छोड़ना पड़ गया. He was employed at the London and Northwestern Railway, initially collecting coal that fell along the railway and he remained there for four years. तो basically उनकी starting की life अगर हम लोग देखे तो बहुत ही hardships वाली थी. तो ये था Jerome के Jerome के बारे में एक brief सी introduction. अब हम लोग अपनी main topic की उपर चलते हैं, that is Jerome की Jerome's Uncle Pogger Hank's A Picture. You never saw तो ये कहानी एक ऐसे शक्स के बारे में है. जो शक्स ये समझता था कि उसके जैसा intelligent, समझदार इनसान दुनिया में कोई है ही नहीं. और reality क्या थी? reality ये थी, he was good for nothing. वो एक ऐसा शक्स था जो show बहुत कुछ करता था बट उसके पास था कुछ नहीं. जाने कि वो एक ऐसा character था वो show तो करता था कि उसके पास बहुत सारी knowledge है. बट इन reality उसके पास कुछ भी नहीं था और वो किसी काम के काबिल नहीं था. और इस कहानी में भी वो एक simple सा task करना undertake करता है. और वो task क्या है? वो task है, दिवार के उपर एक तस्वीर को लिटकाना या टांगना. कितना मुश्किल काम है? अगर हम सब लोग देखे तो यह कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है. हम में हर शक्स इसे बड़ी असानी से without anyone's help complete कर सकता है. बट वो ऐसा शक्स है जो इतने से काम के लिए अपनी पूरी की पूरी family को involve कर लेता है और पूरी की पूरी family को involve करने के बावजूद भी वो अपने इस काम को पूरे तरीके से complete कर ही नहीं पाता. उसका ये काम complete हो ही नहीं पाता और end में वो अपनी हर गलती का हुआ जो दोश है वो अपनी फै profoundly कर देता है और एसे शक्स कम भी वे ढोला कि भानोरों से अरूपर ली परफेट्ली नहीं कर पाता तो राइटर कह रहा है कि आप लोगों ने कभी भी किसी घर में इतनी हलचल नहीं देखी होगी जो अंकल पॉजर के घर में देखने को मिलती थी जब भी वो घर में कोई काम करना शुरू करता था तो एक तस्वीर बनाने वाले के पास से एक पिचर आई हुई है इनके घर में और वो डाइनिंग हॉल में एस इट इस पड़ी हुई है और आंट मारिया आंट पॉजर सरी जो अंकल पॉजर की वाइफ है वो अपने हस्वेंट से पूछती है किस तस्वीर का हम लोगों ने क्या करना है तो कहानी की शुरुवात में इसके करेक्टर की हमें एक ब्रीफ सी इंटॉड़क्शन दे दी है कि वो एक ऐसा करेक्टर है जो किसी काम के काबिल नहीं है और कहानी की श्टार्टिंग में हम लोगों को इंसिडेंट बता दिया गया है कि एक तस्वीर जो है वो अंकल पॉजर के घर पे आई है और आंट मारिया आंट पॉजर जो है अंकल पॉजर से पूछ रही उस तस्वीर का क्या करना है तो अंकल पॉजर आगे रप्लाई क्या कर रहा है तो अंकल पॉजर बड़ा सिंपल सा रप्लाई करता है आप लोग उस तस्वीर की कोई चिंता मत करो वो काम मेरे उपर छोड़ दो मैं अपने आप उस तस्वीर का जो भी करना है जहां पे भी उसको हैंग करना है मैं अपन कर रहा है कि वो यह सोचता है कि वो कोई भी काम बिना किसी help के कर सकता है और reality क्या है? reality यह है कि वो किसी भी काम को घर में भगदर उथल पुथल किये बिना complete कर ही नहीं सकता और वो अगर complete करता भी है तो उसे perfectly नहीं कर पाता and then he would take off his coat and begin he would send the girl for six of pen worth of nails and then one of the boys after her to tell what size to get and from that he would gradually work down and start and the whole house तो वो क्या करता है? अपना coat उताता है और काम की तरफ बढ़ना शुरू कर देता है और फिर पहले उसने क्या गया थो मुझे किसी की जूरत नहीं है फिर वो अपनी एक बेटी को market भेजता है और उसे कहता है कि वो nail लेके आए, kill लेके आए क्योंकि kill के सहारी तो तस्वीर को hang करना है वो अपनी बेटे को उसके पीशे भेज देता है कि वो जाके उसे nail का size बताए जिस size का nail उसे market से लेके आना है तो इस परकार से जहां पर उसने कहा था किसी को भी वो काम involve नहीं करेगा धीरे धीरे करके वो अब पूरी family को involve करना शुरू कर चुका है तो फिर वो कहता है अपने दूसरे बेटे को कि वो उसे जाए और उसका hammer प्रवाइड करे और उसके साथ साथ उसका rule भी प्रवाइड करे जिसे उसने measurement करनी है कहां पे nail लगाना है उसके बाद वो कहता है उसे एक CD भी चाहिए उसके साथ साथ एक chair भी चाहिए और वो अपने बेटे को कहता है उनके पडोसी मिस्टर गॉगल्स के पास जाए और उसको अपनी रिगार्ट्स भी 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 जाए उसके साथ साथ वो कहता है कि वो मिस्टर गॉगल्स एक पास इस spirit level जो level देखने के लिए हम लोग use करते हैं वो भी उससे कुछ समय के लिए जब तक कि यह तस्वीर उन्होंने hang करनी है तब तक के लिए उलेके है तो हम लोग देख सकते हैं स्टार्टिंग में उसने कह दिया था कि उसे किसी की भी मदद की जरूरत नहीं है तस्वीर को hang करने के लिए और यहां पे वो अब क्या हो रहा है यहां पे यह हो रहा है कि वो धीरे धीरे करके पहले उसने लड़की को भेजा उसके पीसे एक लड़की को भेजा जो उसको size of nails बताने गया फिर वो tom को कहता है कि उसको step ladder, hammer और chair लाके दे और फिर वो जिम को कहता है कि वो उनके पडोसी के पास से spirit level आगे दे यानि कि धीरे धीरे करके उसने पूरे घर को अपने साथ involve कर लिया है और क्या पूरे घर को involve करने के बाद भी वो अपने काम में कामयाब होता है या नहीं होता है वो हम लोग आगे की कहानी में देखते हैं और फिर वो अपने घर में जो काम करने आती है उसे भी उसमें involve कर देता है वो कहते है कि तुम मेरी तरफ light मारो जिससे कि मैं exact location को exact point को mark कर सकूँ जहां पे मैंने nail को लगाना है और उसके साथ साथ जब लड़की nail लेके आती है फिर उससे याद आता है कि जिस रसी से जिस धागे से उसने तस्वीर को हैं करना है वो तो मंगवाया है नहीं और फिर से टॉम को कहता है कि वो चाहता है कि टॉम उससे उस तस्वीर को पकड़ाए तो हम लोग देख सकते हैं अगर ये चीज हमारे सामने पिच्चराइज की जाए तो वो सेंटर में खड़ा है और उसके आसपास सारे लोग एक सेमी सरकल में खड़े हैं अपना काम करते हुए जिनको उन्होंने रोक दिया है और उसको वो अलग अलग समान सप्लाई कर रहे हैं जहां पर वो कह रहा था किसी की हेल्प की उसे जूरत नहीं है उसने धीरे धीरे करके पूरे घर को अपने साथ इन्वाल्व कर लिया है और जब यहां तक एक बार जब लड़की मार्केट गई है उसे तब यह उसके करेक्टर का एक और हम लोग वीकनेस कह सकते हैं कि उसकी मेमरी भी शायद वीक है बाते वो बड़ी बड़ी कर रहा था बट पहले उसको नेले ने भेड़ी और साइज नहीं बताया अब मार्के बड़ी केज़पि प्रयाब तरहा फड़ी में हिए उसकी में मका बीफिते हैं रही के साइर के लिए उसके हाँ से चुड़ जाती है और उसका फिरीम जो है वह तूड़ मीयाद tension स्वीयर के शीशे को बचाने की वो टूड़ ना जया और इस प्रॉसेस में वह अपने अं हाथ को जखमी कर लेता है और फिर वो अपने रुमाल को ढूंड़ना शुरू कर देता है जिससे कि वो बांथ के खून को बहना बंद कर सके तो पहली अटेंप्ट में ही हमें पता लग गया कि वो गुट फॉर नथिंग करेक्टर है क्योंकि तस्वीर को हैंकरना कितना आसान क काम है और वो इतने लोगों की हल्प के बावजूद भी पहली अटेंप्ट में लग भग तस्वीर को ख़दम डेस्ट्रॉय कर देता है फिर वो अपने रुमाल के लिए धूमना शुरू कर देता है पूरे घर में उथल पुथल मचाता है कहता है कि सब लोग उसे ढूंडो all the house and had to leave him looking for his tools and started looking for his coat और सब लोग उसके coat को ढूंडना शुरू कर देते हैं कहां पर उसने coat रखा है और वो दर्द से ऐसे इधर उधर भाग रहा था जैसा लग रहा था कि वो कोई कोई डांस कर रहा है तो इस परकार से हम लोग देख सकते हैं कि वो बिलकुल ही बिलकुल ही good for nothing character है उसे बस इतना याद है कि उसने जो henki है वो अपनी jacket की pocket में डाला था बट उसे यह याद नहीं है कि उसने jacket कहां पे रख दी है तो वो जब उसका quote नहीं मिलता किसी को भी पूरे घर में उथल पुथल मचानी श्रू कर दी है इसने और फिर वो अपने घर वालों को डाटना शुरू कर देता है कि तुम छे लोगों से एक quote नहीं ढूंडा जा सकता जिस quote को मैंने पांच मिनिट पहले ही उतार के रखा है वो बुरे तरीके से अपने घर वालों की इंसल्ट करता है उनको डाटता है फिर जैसे वो उठके खड़ा होता है तो वो देखता है कि वो उसी quote की उपर बैठा था जिसे पूरा घर धूंड रहा था और जब उड़ता है अब गलती उसी की थी क्योंकि वो तो उस quote की उपर बैठा था बाकियों को कहां से वो गोट नजर आ जाना था फिर से अपनी गलती को चुपाता है हुए वो दोश दूसरों की उपर ही डाल देता है वो कहता है कि आप सब लोग ढूंडना बंद कर सकते हो मैंने खुद अपना ओवर कोट ढूंड लिया है और आप लोगों से तो अच्छा है कि मैं बिल्ली को कह देता वो चीज़े ढू और फिर लगबख आदे घंटे के बाद जब उसकी उंगली को अच्छे तरीके से बेंडेज कर दिया गया फिर से सारा समान इकठा कर लिया गया लेडर चेर केंडल और और जो समान था यहां तक कि उसने घर में काम करने वाली औरत को भी अपने आसवास खड़ा कर दिया थ और सारी की सारी फैमली वो सेंटर में एक लैटर और चेर की उपर खड़ा था फात में उसके तस्वीर थी और बाकी के सारी लोग सेमी सरकल में उसके आसपास खड़े थे उसकी हल्प करने के लिया two people would have to hold him there उसने का दो लोग उसको पकड़ के रखेंगे and a fourth would hand him nail एक उसको नेल पकड़ाएगा and fifth would pass him up the hammer, एक उसको hammer पकड़ाएगा and he would take hold of the nail and drop it और फिर जब ये सारा कुछ हो जाता है तो जैसे ही वो नेल को पकड़ता है वो नेल को छोड़ देता है और फिर सारी की सारी family hold of nail and drop it there he would say in a जटोर नाव देल गौन और फिर सारी की सारी family फिर से गलती उसकी थी उसके हाथ से वो nail छूटा था और फिर से वो सारी family को डाटना सब सारी family के उपर दूश मढना शुरू कर देता है कि ये आप लोगों की गलती है कि पहले आप लोग मेरा overcoat नहीं ढून पाए जो कि उसके जो खुद उसके उपर बैठा हुआ था overcoat के उपर और फिर अप nail भी उसी से की रहा है और फिर से कहता है कि अब आप लोग अच्छे धंसे nail नहीं पकडा सकते और अब nail को ढून नहीं सकते and we would all have to go down our knees and global for it while he would stand on the chair and grunt and want to know if he was able to be kept there all the evening फिर वो अपने घुटनों के बल बैठ जाता है सारी की सारी फैमिली घुटनों के बल बैठ जाती है nail को ढूनना शुरू कर देती है और काफी टाइम वो nail को ढूनते रहते है the nail would be found at last but by that time he would have lost the hammer अंत में जब nail मिल जाता है तो उसे यह याद भून जाता है कि उसने hammer कहां पे रखा है फिर से गलती उसी की है hammer उसने रखा है और फिर से अब family के उपर दोश मढ़ना शुरू कर देता है where's the hammer what did I do with the hammer great heaven seven of you gapping around there and you don't know what I did with hammer फिर वो उनको डाटना शुरू कर देता है कि साथ लोगों मेरे आसपास खड़े हुए आप लोग इतना ध्यान नहीं रख सकते कि मैंने hammer कहां पे रख दिया भी hammer रखा तो तूने है तो दूसरों को कैसे कह सकता है कि आप लोग ध्यान नहीं क्योंकि उनको तो अंकल पॉजर ने पहले ही नेल को डूने में लगाया था और hammer इसने रख दिया तो इस तरीके से हम लोग देख सकते हैं कि he is good for nothing करेक्टर वो किसी काम का करेक्टर नहीं है वो सिर्फ डींगे हांगने वाला एक करेक्टर है जो शो ये करता है कि वो सब कुछ बिना किसी help के बड़ी असानी से कर सकता है बट इन रियालिटी जब वो कोई काम करना शुरू करता है तो वो अपने आपको एक सिंपल सा टास्क करने में भी असमर्थ महसूस करता है और वो हर अपनी नाकामियाभी का जो दोश है वो अपनी इनने नाकामियाभी का जो दोश है वो अपनी फैबिली मेंबर के उपर डालता चला जाता है वो फैबला गता है यूद मुद ऐने में हीएज साना कर्याल तो वो फैबल अफनी कि आद गा एग सृतberg के नेवीड दो प्ले आदना है फिर जब हैमर उसको ढूंड के दिया जाता है उसे यह याद भूल जाता है कि उसने कहां पे मार्ग लगाया था नील को लगाने के लिए और फिर हम इसे हर कोई शक्स उसको नील का मार्ग ढूंडने की कोशिश करता है जब चेयर के उपर चटके उसको बताने की कोशिश करते फिर से वो अपने घरवालों के उपर दोश मढना शुरू कर देता है, उनकी इंसल्ट करना शुरू कर देता है, कि आप वो सब लोग मुरख हैं, जो कि इतना ध्यान नहीं रख सकते हैं कि अंकल पॉजर ने कहां पे नेल को लगाने का मार्क लगाया था और अंकल पॉजर वोड़ वोड़ हैं, फिर से वो अपने दिमाग में कैलकुलेशन करना शुरू कर देता है, इतने एक साइड से इंच होगे, दूसरे साइड से कितने इंच होगे, और अपनी फैमली मेंबर को करने के लिए कह देता है, और वो लोग भी इस परकार से वो भी उसने कहा पे नेल लगाना है उसका ँम्हार क दोबारख से पॉइन और कर ले रीजिए थिए ऑनकल। and trying to reach 0.3 inches beyond what was possible for him to reach the string would slip and down he would slide on the piano a really fine musical effect being produced by the suddenness with which his head and body struck all the notes at the same time and Art Maria would say that he would not allow the children to stand and hear such language then what happens then he says that he would say that he would mark for a string and help when he would get 45 degrees when he would get 45 degrees when he would get 45 degrees he would get very lean and one side would be and he would try to reach the point which he would go to the top which he would go to the top of his head and reach the top of his head करता है तो उसके हाथ से रसी सिलिप हो जाती है और वो नीचे पड़े प्यानों के उपर पड़े जोर से गिरता है और जो प्यानों से म्यूजिक निकलता है उसके गिरने से वो नरेटर हुमर क्रियेट करने के लिए सैटायर क्रियेट करने के लिए कहता है कि बड़ा ही एक अ इसिए अप्ज़ा कहना शुरू कर देता तो आंट मारिया आंकल पॉज़र को डाटती है और वो कहती है कि काम उससे धंसे नहीं हो रहा है और वो उल्टा डाट इनको हो रहा है और ऊपर से वो कहती है कि वो ऐसी गलत लैंग्वेज जिस लैंग्वेज में वो अपने बच्च again and put the point of the nail on it with his left hand and take the hammer in the right और अंत में वो उस point को लगाने में काम्याब हो जाता है जहां पे उसने नेल को लगाना था पिच्चर को हैंग करने के लिए अब वो left hand में नेल को पकड़ लेता है और right hand में hammer को पकड़ लेता है और with the first blow he would smash his thumb and drop the hammer with the yell on somebody's too और फिर इसकी बजाए कि वो नेल की उपर hammer हतोडे को मारता वो जूर से hammer अपने अंगोठे हाथ के अंगोठे के उपर मार देता है और दर्द में वो चिलाना शुरू कर देता और hammer जो है वो उसके हाथ से छूट जाता है और वो नीचे खड़े किसी शक्स के पैर के उपर लग जाता है तांकि वो पहले ही अपने बच्चों के साथ अपने parents के घर चली जाए तांकि उसके बच्चों को ये सारी botheration, ये सारी कमोशन, ये सारी हलचल का शिकार होना ना पड़े तो इस परकार से हम लोग देख सकते हैं कि उसने पूरे घर में उथल-कुथल भगधर्ड हलचल मचा रखी है और अब तक उसकी दो-तीन attempt में अब तक वो एक बार भी किसी काम को भी चाहे वो पहली attempt में picture को लगाना था, फिर चाहे वो mark करना था, चाहे वो hammer से नेल को दिवार के अंदर लगाना था वो किसी भी काम को perfectly कर पाने में असमर्थ होता है, इतने लोगों की मदद करने के बावजूद भी तो यही शो करता है कि अंकल पॉजर बिल्कुल वैसा character है जो show off करता है बट उसके पल्ले कुछ नहीं है, उसके पास कुछ नहीं है, वो केवल बातों करने में शेर है, काम करने में वो किसी काम का नहीं है और फिर से वो अपनी वाइफ को भड़ा बला कहना शूर कर देता है कि आप औरतों को तो आदत है कि छोटी सी बात का बतंगड बनाना और क्यूं मैं इस परीके के काम, छोटे मोटे काम मैं अपने लिए कर देता है, ये काम तो मैं मुझे आप लोगों के उपर छोड़ दे करने चाहिए, और फिर वो जब अगली ट्राई करता है, वो इतने जोर से नेल को ऊपर थोड़ा मार देता है कि दिवार के उपर जो रंग लगा था वो भी निकलाता है, और लग भग पूरा का पूरा नेल जो है वो दिवार के अंदर चला जाता है, और उसका बिलकुल उस साथ लग जाता है, तो वो भी एकदम जटके से उसकी जो पूजिशन ऐसी हो चुकी थी, क्योंकि एक जटके से नेल अंदर चला गया और वो पूरा का पूरा दिवार के साथ चिपग चुका था, और फिर से जब वो देखता है, ये तो पूइंट खराब हो गया, फिर से वो स्ट्रिंग उसे पकड़ाई जाती है, फिर से मार्म लगाया जाता है, और लगभग पूरे दिन के इस हलचल, इस कमोशन, इस भगदड़ के बाद, वो आधी रात के करीब जाके उस तस्वीर को हैंग करने में कामयाब हो जाता है, बट कामयाब कैसा, परफेक्ली नहीं होता, तस्वीर तो हैंग कर दी बट वो इस तरीके से, तस्वीर सीधी नहीं वो लगभग टेड़ी तंगी हुई थी और ऐसा लग रहा था, वो तस्वीर कभी भी वहाँ से नीचे गिरके टूड सकती है, और जहां पर उसने, जिस दीवार पर वो तस्वीर को हैं करना चाह रहा था, दोनों साइड्स के उपर, दोनों साइड्स के उपर ऐसा लग रहा था, कि कई यार्ड तक, कई दोनों साइड्स के पास, काफी दूरी तक, वो दीवार ऐसा लग रहा था, कि दीवार को रीग मा के साथ डिवार को सैट पिपर के साथ रब कर दिया गया है और दिवार बिलकुल खुदरी हो चुकी थी बार-बार की कोशिशों के कारण और लग भग उसके साथ जितने भी लोग खड़े थे वो पूरे तरीके से ठक चुके थे और फिर वो चेर से उतरता है और फिर से उतरते है वक्त फिर से वो जो पैर है वो अपने कार के काम सास्वाई करमचारी ने जो समार रखा तो उसके उपर रख देता है और फिर आस-पास देखता है कि उसने पूरे दिन भगदड़ किस परकार से घर में भगद़ मचाई है और वो गर्व मैसूस करता है कि उसने अल्की मेंटली तस्वीर को हैंकर दिया और फिर से वो डींगे हागना शुरू कर देता है कि वो कहता है कि उसे समझ नहीं आ रहा क्यों इतने चोटे चोटे जो काम है लोग उसके जैसे लोगों के उपर छोड़ देते हैं तो अगर हम लोग अब तक ये हमारी कहानी के एंड था तो हम लोग कहानी को देखें तो वो सुबह का लगा था तस्वीर हैंग करना पांसे दस मिनिट का काम है ठीक है तस्वीर इस तरीके से हैंग हुई थी जो कभी भी बी गिर सकती थी कभी भी तूट सकती थी ठीक है और आज अजय होग नाजँ विन दश्चान काम है हैंगा हम तो हम लोग देख सकते हैं कि अंकल पॉच्जर जो है वो गुड फॉर नथिंग करेक्टर है इतनी कमोशन फैलाने के बावजूद भी वो एक छोटे से काम को वो ढंक से कम्पलीट नहीं कर पाया और जब वो आसपास भगदड मची देखता है जो उसी के कारण मची हुई है उसके उपर भी वो गर मैसूस करता है कि उसके कारण ही ये सब कुछ हुआ है और इसके बावजूद भी कि जब उसको पता चल गया जब उसको पता चलता है कि जो भी उसने किया है वो ढंक से नहीं कर पाया उसका दोश भी उसका दोश भी वो अपनी फैमिली की उपर डाल देता है और वो खुद गुड फर नथिंग करेक्टर है उसके बावजूद अब भी इतने प्रूफ मिलने के बावजूद भी अब भी वो ये सोचता है कि उसके जैसा परफेक्ट काम करने वाला कोई शक्स मौजूद नहीं है और वो अपनी पूरी फैमिली को इसका दोशी ठहराना शुरू कर देता है कि क्यों उसके फैमिली जैसे और लोग एक छोटे से काम के लिए उसके जैसे टैलेंटेड शक्स को चुन लेते हैं तो इन शौट अगर हम लोग देखें तो हमें पता चल जाता है कि अंकल पॉजर ने एक ऐसे करेक्टर के रूप में पेश किया गया जर वाला है और जो किसी भी काम को पर्फेक्टली करने में असमर्थ रहता है और उसके बावजूद भी वो अपने उपर कोई ब्लेम नहीं लेता उसके बावजूद भी वो डिंगे हांकना नहीं छोड़ता तो एक अब शॉट सा ही है तो हम लोग लें लाइन बर लाइन पैरा बैरा टेक्स्ट को आपको समझा दी है अब एक शॉट समरी में आप लोगों को इस कहानी की बताने जा रहा हूँ तो एक कॉमिक यूमरस स्टोरी है जो हम लोग पढ़ रहे हैं अंकल पॉजर हैंक सा पिच्चर इट इस स्टोरी औफ शॉट कमिंग्स आप मैं वो एक ऐसे शक्स की कहानी है जो की खामियों से भरा हुआ है और जब भी उसे कोई काम करना पड़ता है उसकी वो खामियों उसके सामने आ जाती है उसके बावजूद भी वो उन खामियों को ठीक नहीं करता और अपनी खामियों के लिए वो दूसरों को जिम्मेदार समझता है और हम लोगों को ऐसे लोग अक्सर मिल जाते हैं अपने आस्वास अपने घरों में जो जब भी कोई काम करना शुरू करते हैं वो पूरी फैमिली को इन्वाल कर देते हैं उसके बावजूद भी वो काम को perfectly नहीं कर पाते हैं और ऐसे लोग घर में भी समाज में भी एक तरीके की disturbance एक तरीके की nauseous एक तरीके की commotion create करते हैं और अक्सर ऐसे लोग कैसे होते हैं बाई नेचर वो दूसरों के लिए गलत लेंग्वेज यूज़ करते हैं वो अक्सर हर कांग को छोटा समझते हैं और जब वो अपने आप उनके दोरा जो काम छोटा समझाए गया उसको भी कर पाने में समर्थ महसूस करते हैं वो उनका दोश जो है वो दूसरों पर डालना शुरू कर देते हैं यह उसके कारण नहीं हुआ यह तुम्हारे तुमने मेरे से ढंक से तसवीर नहीं पकड़ा इसलिए तसवीर गिर गई तुम लोगोंने मार्क को ध्यान में नहीं रखा तुम लोगोंने यह नहीं ध्यान रखा मैंने हैंकरचीप कहां पे रखा जैसे हम लोगोंने कहानी में देखा तो इस परकार से हम लोग यह देख सकते हैं जहां पर यह कहानी व्यंग आत्मक है यह कहानी सेट्रिकल भी है ऐसे लोगों के उपर व्यंग कसा गया है जो लेस काम करते हैं या फिर जो लोग बड़ी डिंगे हागते हैं इस कहानी में भी अंकल पॉजर को एक ऐसा करेक्टर बताया गया है जो की बहुत ही कॉमिक करेक्टर है और जो एक छोटा सा काम तस्वीर को दिवार बे लगाने का काम करने जा रहा है सबसे पहले वो लड़की को एक दुकान के उपर भीजता है नेल लाने के लिए लेने उसने उस लड़की को भेजाई से लिए उसके पीछे वो एक लड़की को भीज देता है जो की उसको नेल्स का साइज बताने के लिए जा रहे है उसके बाद जब वो तस्वीर को दिवार पे लगाने का काम शुरू करता है तब भी वो घर में great disturbance और commotion को create करता है जब वो पहली कोशिश करता है बजा इसके कि वो नेल की उपर मारे अपने आपको injured कर लेता है और उसके साथ साथ उसके हाँ से जब हैमर गिरता है वो लड़की को भी अपनी बेटी को भी injured कर देता है उस हैमर के गिरने के साथ now all the family member finding his handkerchief uncle again rebukes them in fact he is sitting on the court फिर से वो जब injury को ठी करना होता है वो अपने handkerchief को ढूनना शुरू कर देता है और वो सारी family को डाटना बुरा भला कहना शुरू कर देता है कि वो लोग ध्यानी रख सकते कि उसने कहां पर वो court रखा है जिसमें उसने handkerchief रखा था और वो बाकी लोग ढूंडे भी कैसे क्योंकि वो खुद उसी overcoat की उपर बैठा हो आथा जिसमें कि उसने handkerchief रखा था after some time when he drops the string after after some time when he drops the string lost his balance and fell on a piano which creates a sweet voice फिर हम लोग एक और incident देखते हैं वो mark लगा रहा होता है वो उस point के उपर mark पहुचने की कोशिश करता है जिसके उपर पहुचना उसके लिए कुरसी से लगभगा समरता और वो प्यानों के उपर बड़ी जोर से गिरता और एक musical effect होता है तो ये भी एक humorous incident है at midnight again he rebukes aunt when all the members are fatigued only uncle again he rebukes aunt says she will go to her she will go to her mother house if again he plan to hang the picture on the wall तो फिर से aunt maria उसको डाड़ती और वो कहती अगर फिर से कभी उसने ऐसा कोई काम करने के बारे में सोचा तो aunt maria अपनी बच्चों को लेके अपनी parents के घर चली जाएगी जब शान को आधी रात को वो तस्वीर को हैं करने में काम्याब हो जाता है वो भी बहुत अंसेफ तरीके से तो लगभग बाकी सारे गर के थक चुके हैं पूरे दिन की भगदर से बट आंकल पॉजर अब भी वैसा ही फ्रेशा इतना कमोशन क्रियेट करने के बावजूद भी अब भी बिलकुल वैसा का वैसा ही है तो फिर से वो जब वो पूरा काम सारे लोगों की हैल से खतम कर लेता है फैमिली मेंबर को डाड़ना शुरू कर देता है कि वो कहता है कि क्यूं उसे समझ नहीं आ रहा कि बाकी के ये सारे के सारे लोग बेखूफ हैं क्यों इतने छोटे से काम के लिए वो दूसरों की help ले लेते हैं वो कहते हैं उसे कभी भी ऐसे काम के लिए किसी की help की जरूरत नहीं पड़ी और आज भी उसने बिना किसी help के ये काम पूरा कर लिया और reality के हम लोग देखी चुके हैं कहानी में कि उसने ये काम सब की help लेनी के बावजूद भी ये काम वो धंक से पूरा नहीं कर पाया तो वो actually में कैसा बनने की शोकर है कि वो बहुत महान है वो ताकतवर है और बहुत समयदार है reality क्या है ना तो वो महान है ना तो वो ताकतवर है बलकि वो सबसे बेखूफ और कमजोर शक्स है और good for nothing person है जो किसी काम को भी धंक से नहीं कर पाता वो चोटे से चोटे काम के लिए उसे सब की help चाहिए उसके बावजूद भी वो उसकाम को धंक से complete कर पाने में अपने आपको असमर्थ महसूस करता है और वो ऐसे शक्स कैसे होते हैं उन्हें पता भी है कि उनके कान पूरे घर में भगदर मचते हैं फिर भी वो अपने आपको बड़ा शो करने के लिए अकसर दूसरों के काम खुद करना शुरू कर देते हैं और ऐसे काम करना शुरू कर देते हैं उन कामों को कभी भी वो अन्जाम तक परफेक्टली नहीं पहुचा सकते इन दे अंड यह एक ऐसा लेसन है जो आप लोगों को हुमर भी लगेगा सेट्रिकल भी लगेगा इस और बहुल्द एक्टिविटी और वहाँ तो वहां पर राइटर एक message भी दे रहा है, कि जब भी हम लोग कोई काम करना शुरू करें, कोशिश ये करें हम लोग उस काम को अपने बलबूते पर ही complete करें, क्योंकि जब हम लोग दूसरे लोगों को उस काम में involve करेंगे, तो इससे हम लोग दूसरों को भी disturb करेंगे, तो इस परकार से ये कहान lesson जो है, एक comedy भी है, और satire भी है, ये व्यंगात्मक भी है, ये हास्य के incident से भरी हुई भी है, वहां पर satirical भी है, और वहां पर writer चाहता भी है, कि ऐसे लोग अपनी income को improve करें. कि अंकल पॉजर एक छोटे से काम के लिए, पूरे घर में बहुत भगदट, बहुत हर्चल मचाता है, बट उसके बावजूद भी वो काम को ठंग से complete नहीं कर पाता, अब भी तस्वीर बिलकुल ऐसे ठंगी होई थी, ऐसा लग रहा था कि तस्वीर किसी भी वक्त दिवार से नीचे गिर सकती है, बट स्टिल ही वाज़ नौट अबल, बट स्टिल ही वाज़ वाज़ बिलकुल ऐसे लोगों के उपर व्यंग गसा है, जो बड़ी बड़ी डिंगे हांते हैं, बट इन रियालिटी में दे और बुड फॉर नथिंग, जो ये शो करते हैं कि वो बहुत पावर्फुल और बहुत वाईज हैं, रियालिटी में वो बहुत ही वीक एंड फुलिश टाइप आफ प्यूपल होते हैं, बिलकुल अंग पॉजर के जैसे, जो अकसर अपनी कामियों को दूसरों के उपर थोपते हैं, जो छोटे से चोटा काम भी कर पाने में असमर्थ महसूस करते हैं, और हम सब लोगों के इर्दगिर ऐसे बहुत से लोग हमें देखने को मिल जाएंगे। तो यह थी हमारी आज की वीडियो अमीद करता हूं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा आपकी वेलियोबर सजेशन्स का मुझे इंतिजार रहेगा करेकेम पर शूलख जर लाइक हैं रखुआ सेंड लाइकान वेलियो अच्छी ले इंति हैं